आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप उत्तराखंड सिटीजन पोर्टल के माध्यम से अपना police verification certificate किस तरीके से बना सकते हैं। इसका ऑनलाइन प्रोसेस हम आपको आज की इस वीडियो में लाइव करके दिखाने वाले हैं, जिसमें हम आपको फॉर्म फिल करने से लेकर पेमेंट करने तक का लाइव प्रोसेस दिखाने वाले हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको उत्तराखंड की सिटीजन पोर्टल में आ जाना है, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आपको अपना एक अकाउंट यहाँ पे क्रिएट करना है। अकाउंट किस तरीके से क्रिएट किया जाता है इससे रिलेटेड वीडियो आपको हमारे चैनल पे ऑलरेडी देखने को मिल जाएगा, जिसका लिंक भी आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। तो जैसे आपकी लॉगिन आईडी बन जाती है, आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आपको काफ़ी सारी सर्विसेज देखने को मिल जाएंगी। अगर आपको पुलिस वेरिफिकेशन बनाना है तो आप यहाँ पे नागरिक सेवाएँ इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सेकंड नंबर पे चरित्र प्रमाण पत्र अनुरोध इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, जहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अगर आपको नया पुलिस वेरिफिकेशन बनाना है तो आप यहाँ पे पहले नंबर पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जिसके बाद में कुछ इस तरीके से ऑनलाइन फॉर्म आपको देखने को मिल जाता है। आपको यहाँ पे तीन स्टेप पर अपने फॉर्म को कंप्लीट फिल करना है, जिसके बाद आप इस फॉर्म को सबमिट करेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपनी बेसिक डिटेल को फिल करना है। जिस भी ऑप्शन के पीछे आपको स्टार का आइकन देखने को मिलता है, इस वाले ऑप्शन को फिल करना कंपलसरी है। सबसे पहले आप यहाँ पे एप्लीकेंट का फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम फिल करेंगे। इसके बाद में आपको यहाँ पे चयन करें इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और पिता इस वाले ऑप्शन पे टिक करेंगे। इसके बाद में फादर का कंप्लीट नेम यहाँ पे फिल करेंगे। आपको यहाँ पे आईडी टाइप में काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। आप यहाँ पे आधार संख्या इस वाले ऑप्शन पे टिक करके अपना आधार कार्ड नंबर यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद में आप police verification certificate क्यों बना रहे हैं उसका रीजन आपको यहाँ पे टाइप करना है। इसके बाद में आप अपना police verification certificate किस तरीके से प्राप्त करना चाहते हैं, इसमें भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग किसी एक ऑप्शन को यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आप यहाँ पे एप्लीकेंट का मोबाइल नंबर फिल करेंगे, जेंडर का सिलेक्शन आपको यहाँ से कर लेना है। इसी के साथ में आपको यहाँ पे लास्ट में ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आप अपनी एक मेल आईडी यहाँ पे इंटर करेंगे। अब आपको यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होता है, जिसके लिए आप खोजें इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से एक नया इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। सबसे पहले आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट का साइज और फॉर्मेट चेकआउट कर सकते हैं। इसी के साथ में आपको यहाँ पे फाइल प्रकार इस वाले ऑप्शन पे टिक करना है और सीरियल वाइज आपको यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं इस तरीके से आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में आपको यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करके अपना जो भी डॉक्यूमेंट है यहाँ पे अपलोड कर लेना है और नीचे आप जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करते हैं उसका नेम आपको टाइप कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ पे अपलोड करें इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और इसी तरीके से आपको यहाँ पे सभी डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लेना है। इसके बाद में आपको अगला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पे कैलेंडर के माध्यम से एप्लीकेंट की डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। कुछ इस तरीके से आपको कैलेंडर से डेट ऑफ बर्थ फिल कर लेना है। इसके बाद में नीचे आपको सुरक्षित करें इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा।
आप यहाँ पे देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ इंटर हो चुकी है। इसके बाद में आपको यहाँ पे सुरक्षित जमा इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिसके बाद में आप पहुँच जाएंगे सेकंड स्टेप पे, जहाँ पे आपको अपने पते की डिटेल को फिल करना होता है। तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे अपना वर्तमान पता और स्थायी पता इंटर करना है, जिसमें आपको यहाँ पे एड्रेस की बेसिक डिटेल को पूछा जाता है, तो आप यहाँ पे फिल करेंगे। जैसे कि अपने गाँव का नेम आपको यहाँ पे इंटर कर लेना है। इसके बाद में आपका जो देश है ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड रहेगा, आपको यहाँ पे अपने राज्य का सिलेक्शन कर लेना है और इसी तरीके से आपको यहाँ पे अपने ज़िले का सिलेक्शन कर लेना होगा। इसके बाद आपका जो भी पुलिस स्टेशन एरिया होगा आप यहाँ पे नेम को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद अपना पिन कोड नंबर आपको इंटर करना है और अगला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है रहने की अवधि, जिसमें आप अपनी डेट ऑफ बर्थ जैसे यहाँ पे फिल करते हैं तो कुछ इस तरीके से आपको टाइम पीरियड देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंटर कर लेंगे। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और आपका प्रेजेंट एड्रेस दोनों एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पे हाँ का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आप इस पर टिक करेंगे। अदरवाइज आपको मैनुअली इस एड्रेस को भी यहाँ पे फिल कर लेना होगा। तो जैसे आपकी एड्रेस की डिटेल यहाँ पे फिल हो जाती है, आप फिर से सुरक्षित करें इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप पहुँच चुके हैं लास्ट स्टेप पे, जहाँ पे आपको एक शपथ पत्र देखने को मिल जाता है, जिसमें बेसिकली आप पे या फिर आपके परिवार पे अगर कोई कानूनी कार्रवाई चल रही है तो आप यहाँ पे हाँ वाले ऑप्शन पे टिक करेंगे और उसकी डिटेल आपको यहाँ पे बॉक्स पे टाइप करनी है। अदरवाइज आप नहीं वाले ऑप्शन पे टिक करेंगे, नीचे आपको डिक्लेयर करना है और इसके बाद में आपको फिर से यहाँ पे सुरक्षित जमा इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। तो जैसे आप कंप्लीट डिटेल को फिल करके सुरक्षित जमा इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आप पहुंच चुके हैं पेमेंट पेज पे, जहां पे आपको कुछ इस तरीके से पेमेंट से रिलेटेड डिटेल देखने को मिल जाती है। आप यहां पे चेक अमाउंट इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे पर्पज पूछा जाता है, जिसमें आपको पुलिस वेरिफिकेशन टाइप कर लेना है। इसके बाद में आप यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। कुछ इस तरीके से आपके चालान की कंप्लीट डिटेल आपको देखने को मिल जाती है, जिसे आपको एक बार चेकआउट कर लेना है। अगर आपको कोई जानकारी यहाँ पे एडिट करनी है तो आप बैक वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपनी जानकारी अपडेट करेंगे। अगर आपकी जानकारी यहाँ पे सही है तो आप यहाँ पे प्रोसीड टू बैंक इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फिर से आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और कुछ इस तरीके से नेट बैंकिंग के माध्यम से आपको यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुली कर लेना है। जैसे आपका पेमेंट यहाँ पे सक्सेस हो जाता है तो कुछ इस तरीके से आपका जो एप्लीकेशन नंबर है आपको देखने को मिल जाता है। आपको इस एप्लीकेशन नंबर को कॉपी करके रख लेना है, जिसके माध्यम से आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक कर सकते हैं और नीचे प्रिंट रिसिप्ट इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको अपनी रिसिप्ट को डाउनलोड कर लेना है। बाकी अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक किस तरीके से करना है और सर्टिफिकेट बन जाने के बाद में कैसे आप अपने सर्टिफिकेट को डाउनलोड करेंगे, इससे रिलेटेड वीडियो भी आपको हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगी। तो I hope आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। हम मिलते हैं आपको फिर से किसी एक नई वीडियो के साथ।